प्रयागराज यमुनापार के मेज़ा एलाके में एक नवंबर की रात में ओम प्रसाद मिश्रा की हत्या और लूट के मामले में पुलिस ने मुख्या रूपित समेत दो लोगों को गरफतार किया है उनसे लूटी गई नगदी समेत अन्य सावाल और हत्यार बरामद हुए हैं दोस्तों ने लूट के लिए कतल कर दिया था मेज़ा के समहन गाफ के ओम प्रसाद मिश्रा की गला घोट कर हत्या एक नवंबर की रात कठोली जंगल में की गई थी बेटी ने 5 लाख रुपे लूटने का शक्त जताया था इसमें सुनील मिश्रा समेत चार लोगों पर मुगदमा लिखवाया गया था पुलिस की छानबीन में सुनील के अलावा बाकी तीन पिता पुत्र बेकसूर निकले सुनील से पुस्तास के बाद समहन गाव के ही मोहित मिश्रा को पकड़ा गया उन दोनों से पुलिस ने ओम प्रुसाद से लूटे गए बैक साथ हजार रुपे चेक बुक, पासबुक, मुबाइल फोन और एक तमंचा बरामत किया शे तारिक को एक हत्या का मुकदमा टाइम नंबर 942 पुटे ओन निस हाना मेजा पर पंजीफ कुलिट गए था इसमें ओम प्रुशाद मिश्रा की हत्या की सुम्चना जो समहन गाव की निवासी थे दी गई थी इसमें चार अभ्यूक्त नामज़त दिये गये थे लेकिन विवेचनाक दौरान जो बात प्रकाश में आई कि इसमें से तीन अव्यूक्तों की नामज़ती तो रंजी स्वस्थ दी गई थी पहला विक्स दुनीर मिश्रा पुत्र विश्रनात मिश्रा जब इससे कड़ाई सित मुश्ताश की गई तो इसने बताया कि इसने और इसके तीन अन्य साथिया वर्काश कुल तोकर चार लोगों ने मिल करके वों पुर्शाद मिश्रा की एक बटे दो नौंबर की रात में कठवली के जंगल में उसको खुश लिए गाजा आदि पिला करके और गमचे से उसकी गला गोट करके हट्टा कर दी और उसके पास जो मिश्रा इनने पूरी बात बताई तो इसके साथ तीन अन्य विप, मोहित मिश्रा, विनोर पांडे और एक लाला नामा दे इसका नम सामिन थे सुनीर मिश्रा और मोहित मिश्रा फादि रफ्तार किया गया जो इन्होंने पैसे एक लाग तेजार उसी नूटे थे उसमें से क निए 25,000 रुपए की बरामद भी है, मर्तक का मोवाइल बरामद हुआ है, मर्तक का बैग बरामद हुआ, मर्तक की कपड़े बरामद हुए, उसका ATM कार्ड, आधार कार्ड, कैश्पूप, चेट्बूप, सारी चीज़े बरामद हुई है और अभ्यूप मोहित मिश्रा के पा और इस प्रकार से ठाना नेजा की पुलिसगारा बरिश पुलिस अदिचक महदे के लिर्वेशन में पुशल कार्ड करते हुए इस घटना का सपल अनावरन की लिए और इसकी विए यह सब्सक्राड बेलगी बरामद हुआ है, इसकी प्रकार से एक जो घटना अनवबल लोगो उसकी विजान कारी अवी कारी नेकिन इसकी शिकारते पुरु में तो